फ्रेंड्स, इस ट्यूटोरियल में हम स्टार्ट करेंगे स्विफ्ट ui। अभी जस्ट रिसेंटली apple डेवलपर्स ने स्विफ्ट ui रिलीज़ करी है, जिसके अंदर उन्होंने एमवीवीएम आर्किटेक्चर का यूज़ किया है, ठीक है। और इसमें बहुत ही ये पावरफुल है। क्यों पावरफुल है? क्योंकि आप एक जगह कोड करेंगे और हर डिवाइस में आपका ui ऑटोमेटिकली अडेप्ट हो जाएगा, चाहे वो आपका मैक ओएस हो, चाहे वो आपका apple वॉच हो, चाहे आपका वो टीवी ओएस हो, चाहे आपका वो आईफोन हो, चाहे आईपैड हो। ठीक है दोस्तों, तो बहुत ही अच्छा और पावरफुल टूल है आपका स्विफ्ट ui, या आप लैंग्वेज जो भी चाहें वो इसको प्रोनाउंस कर सकते हैं, वो आप पे डिपेंड करेगा। लेकिन मैं जब से मैंने इसको देखा और मैंने कोड किया है तो बस मैं और कुछ देख ही नहीं पा रहा हूँ अभी। आप भी ऐसे ही आपको लगेगा जब आप इस ट्यूटोरियल को ख़त्म करेंगे। ठीक है दोस्तों, लेकिन स्टार्ट करने से पहले कुछ प्री रिक्वेस्ट है मेरी कि आपको ये चीज़ें होना बहुत ज़रूरी है कि अगर आप इसमें कोडिंग करना चाहते हैं स्विफ्ट ui की, तो सबसे पहले आपके पास मैक ओएस के साथ साथ कैटलीना होनी चाहिए। कैटलीना ओएस के अंदर ही आपका xcode 11 वर्क तो करेगा, वह मोहावे में भी वर्क करेगा, लेकिन यहाँ पे आप लाइव रेंडरिंग कर सकते हैं, जो कि आपका कुछ जैसे आप अगर आपने फ्लटर यूज़ किया होगा या फ्लटर के साथ साथ आप रिएक्ट में आपने वर्क किया होगा तो वहाँ पे लाइव रेंडरिंग रहती है, जो भी आप लिखते हैं हाथ के हाथ आपकी डिवाइस में चेंजेस हो जाते हैं। तो ये एक बेस्ट, सुपर बेस्ट फीचर आपका यहाँ पे आया है स्विफ्ट ui में, जो apple डेवलपर्स लेके आए हैं, जो मुझे बहुत अच्छा लगा, जिसका हम बहुत टाइम से सोचते थे कि यार पहले कोड करो, उसके बाद बिल्ड करो, फिर देखो आपकी एप्लीकेशन में कैसा दिखाई दे रहा है। वो अब सारी टेंशन ख़त्म, क्योंकि एंड्रॉयड में भी इंस्टेंस रन ऐप का ऑप्शन रहता था कि हाँ आप एकदम से इंस्टेंस जो भी आपने चेंजेस करे हैं वो देख सकते हैं रन करके, लेकिन अब यहाँ पे बहुत ही अच्छा आपने स्विफ्ट ui आ गई है। ठीक है दोस्तों, सेकंड आपका xcode 11 होना चाहिए। xcode 11 में आपका आप देख ही रहे होंगे ui में कि किस तरह से आपका लाइव रेंडरिंग होता है। ठीक है दोस्तों, जैसे यहाँ पे ये देख रहे हैं और यहाँ पे साइड में एक कोड होता है। मैं इसके बारे में पूरा आपको बताऊंगा, स्विफ्ट ui का बेसिक्स से लेके एडवांस तक कि किस तरह से यूज़ की जाती है, छोटी-छोटी चीज़ें कहाँ कहाँ पे क्या क्या आपका यूज़ हो रहा है, या आपकी कौन सी क्लास है, या स्टोरी बोर्ड यूज़ होगा नहीं होगा, या आप टेबल कैसे बनाएंगे, लिस्टिंग कैसे करेंगे, इमेज कैसे अपलोड करेंगे, डाउनलोड, सारी चीज़ें दोस्तों मैं इस ट्यूटोरियल में आपको बताऊंगा जब मैं स्टार्ट करूंगा इसको। अभी केवल मेरी ये प्री रिक्वेस्ट है जो आपको होनी चाहिए आपके पास स्टार्ट करने से पहले। और लास्ट है आपका स्विफ्ट। स्विफ्ट तो दोस्तों नॉर्मल ही है, पावर आप देख ही रहे हैं, द पावरफुल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज. आपको मेरे ख्याल से आपको इसकी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, स्विफ्ट के बारे में नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि मैं यहाँ पे स्विफ्ट के बारे में नहीं आपको बताऊंगा। अगर आपको स्विफ्ट के बारे में डीपली पढ़ना है या जानना है तो मैं अभी दो ट्यूटोरियल आपके स्टार्ट कर रहा हूँ, एक iOS 13 plus Swift 5 और एक आपका इंटरव्यू बेसिस के लिए जो आप अगर उसको पढ़ेंगे तो आप इंटरव्यू में जो डीपली क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ट्रिकी क्वेश्चन, ठीक है, तो वो आप वहाँ पे पढ़ सकते हैं। जैसे लाइक ऑप्शनल है, ऑप्शनल आपका यूज़ तो यार सब कुछ कर, सब हर कोई करता है, ऑप्शनल साइन लगा दिया, एक्सक्लेमेटरी साइन लगा दिया, लेकिन हम apple डेवलपर्स ने इनको यूज़ क्यों किया, वहाँ पे वो चीज़ मैंने एक्सप्लेन करी है। और दोस्तों बहुत मेहनत करके मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, बहुत जगह से मैं सर्च करके पढ़ के सारा एक जगह से रॉ मटेरियल को लेके एक जगह कंसाइज मैंने किया है। तो दोस्तों मेरी मेहनत को आप देखें और उसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बस अपना यूज़ करें उसको, ताकि आप आगे बढ़ सकें। क्योंकि मैं इन चीज़ों को लेके आ रहा हूँ, बहुत से आपके ट्यूटोरियल में देखता हूँ इंग्लिश में होते हैं, लेकिन दोस्तों थो, थोड़ा ज़्यादा हो रहा है तो मैं ज़्यादा भी बात नहीं करता हूँ। अभी बस मैं यहीं पे इसको एंड करता हूँ, क्योंकि आगे भी हमें बहुत सारे ट्यूटोरियल में बातें करेंगे दोस्तों, ठीक है। तो आपके पास ये स्विफ्ट लैंग्वेज की आपको नॉलेज, बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, आई थिंक इंटरमीडिएट नॉलेज तक होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे मैं एक्सप्लेन आपको नहीं करूँगा, ठीक है दोस्तों। तो ये तीन चीज़ें हैं जो आपके पास होनी चाहिए स्टार्ट करने से पहले। तो दोस्तों तैयार हो जाएं एक बहुत ही रोमांचक सफ़र में, ठीक है। ओके दोस्तों, बाय, टेक केयर।